हेलो एवरीवन, तो देखिए यहाँ पे भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड यानी कि BHEL की तरफ से यहाँ पे एक एडवर्टाइजमेंट निकाली है। एडवर्टाइजमेंट नंबर दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस एडवर्टाइजमेंट में इन्होंने बहुत सारी पोस्टें निकाली हैं, जो कि यहाँ पे प्रोजेक्ट इंजीनियर की इन्होंने पोस्टें निकाली हैं और प्रोजेक्ट सुपरवाइज़र की इन्होंने पोस्टें निकाली हैं। तो दोस्तों आप बने रहें, मैं आपको सारी चीज़ें डिटेल्स में बताऊंगा। थोड़ा सा नीचे अगर हम स्क्रॉल करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो, दोस्तों प्रोजेक्ट इंजीनियर की जो इन्होंने पोस्टें निकाली हैं, इसके लिए क्वालिफिकेशन रखी है बीई या फिर बीटेक अगर आपने किया है तो आप यहाँ पे प्रोजेक्ट इंजीनियर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर जो प्रोजेक्ट सुपरवाइज़र की इन्होंने पोस्टें निकाली है, इसके लिए अगर आपने डिप्लोमा किया है तो भी आप यहाँ पर प्रोजेक्ट सुपरवाइज़र की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो इन्होंने पोस्टें निकाली है प्रोजेक्ट इंजीनियर और प्रोजेक्ट सुपरवाइज़र की, ये यहाँ पर जो है इनका जो टेन्योर है ये दो साल का यहाँ पर रहेगा, यानी कि ये टेम्परेरी पोस्टें रहने वाली हैं। दो साल का आपके पास ये मैक्सिमम पीरियड रहेगा, यानी दो साल के लिए ही ये पोस्टें रहने वाली हैं। इसके अलावा दोस्तों थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज इन्होंने प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए चौदह वैकेंसीज निकाली हैं और प्रोजेक्ट सुपरवाइज़र की इन्होंने सोलह वैकेंसीज निकाली हैं, जिसमें इन्होंने प्रोजेक्ट इंजीनियर की जो इन्होंने वैकेंसी निकाली है, दो इन्होंने मैकेनिकल वालों के लिए रखी है, सात इलेक्ट्रिकल वालों के लिए रखी है और पांच इन्होंने इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए यहाँ पे बांट दी है। इसी तरीके से प्रोजेक्ट सुपरवाइज़र की इन्होंने जो पोस्टें निकाली हैं, इसमें मैकेनिकल वालों के मैकेनिकल वालों के लिए चार वैकेंसीज रखी हैं, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए सात वैकेंसीज रखी हैं और इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए पांच वैकेंसीज इन्होंने रखी हैं। इस तरह से कुल इन्होंने थर्टी वैकेंसीज निकाली हैं। और आगे आप देख सकते हैं कि ये दो साल के लिए ही यहाँ पर रहने वाली है। मान लीजिए आप सेलेक्ट होते हैं दोस्तों तो आपका जो टाइम है यहाँ पे वो पीरियड आपका दो साल का ही यहाँ पे रहने वाला है। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन पोस्टों के लिए आपकी एज जो है वो क्या होनी चाहिए, तो मैक्सिमम आपकी उम्र जो है वो बत्तीस साल तक होनी चाहिए। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा आपकी उम्र जो है वो बत्तीस साल होनी चाहिए, तो आप इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ इन पोस्टों के लिए आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस भी यहाँ पे मांगा गया है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो उन्होंने थर्टी वैकेंसीज निकाली हैं, इनको इन्होंने कैटेगरी के हिसाब से अब यहाँ पे डिवाइड किया है। जैसे कि प्रोजेक्ट इंजीनियर की जो इन्होंने पोस्टें निकाली हैं, इसमें इन्होंने जनरल कैटेगरी वालों के लिए सात वैकेंसीज रखी हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए एक वैकेंसी रखी है, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर वालों के लिए तीन वैकेंसीज रखी हैं, एससी कैटेगरी वालों के लिए दो वैकेंसीज रखी हैं, एसटी के लिए एक और टोटल यहाँ पे चौदह वैकेंसीज निकाली गई हैं।
इस तरह से प्रोजेक्ट इंजीनियर की इन्होंने जन प्रोजेक्ट इंजीनियर की जो इन्होंने पोस्टें निकाली हैं, इसमें जनरल कैटेगरी वालों के लिए आठ वैकेंसीज रखी हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए एक, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर वालों के लिए चार, एससी के लिए दो, एसटी के लिए एक और कुल यहाँ पे सोलह वैकेंसीज निकाली गई हैं। दोस्तों थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आपकी ओबीसी कैटेगरी है यानी ओबीसी कैंडिडेट है, नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं तो तीन साल की आपको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। एससी एसटी कैटेगरी में आते हैं तो पाँच साल का यहाँ पे एज में रिलैक्सेशन मिलता है, छूट मिलती है। तो इस तरह से आप यहाँ पर आके अपनी कैटेगरी के हिसाब से चेक कर सकते हैं कि आपकी कैटेगरी में कितनी यहाँ पे एज में आपको छूट दी गई है। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करें, यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए इन्होंने क्वालिफिकेशन क्या रखी है। अगर आपने बी किया है, बीटेक किया है मैकेनिकल में या इलेक्ट्रिकल में या इलेक्ट्रॉनिक्स में और कम से कम आपके sixty percent sixty percent marks आए हैं तो आप यहाँ पे प्रोजेक्ट इंजीनियर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप S C S T category में आते हैं तो अगर आपके बी बी टेक में फिफ्टी परसेंट मार्क्स भी आए हैं तो भी आप यहाँ पे प्रोजेक्ट इंजीनियर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों दोस्तों थोड़ा सा नीचे हम बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए जैसे कि प्रोजेक्ट सुपरवाइज़र की अगर हम बात करें तो अगर आपने डिप्लोमा मैकेनिकल में किया है, इलेक्ट्रिकल में किया है, इलेक्ट्रॉनिक्स में किया है या इंस्ट्रूमेंटेशन में किया है और आपके सिक्सटी परसेंट कम से कम मार्क्स आए हैं तो आप यहाँ पे प्रोजेक्ट सुपरवाइज़र की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही अगर आपके पास S C S T category में आते हैं तो अगर आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स भी डिप्लोमा में आए हैं तो भी आप यहाँ पे प्रोजेक्ट सुपरवाइज़र की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। थोड़ा सा नीचे अगर हम स्क्रॉल करें, स्क्रॉल होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आप प्रोजेक्ट इंजीनियर की पोस्ट के लिए सेलेक्ट होते हैं तो आपको seventy eight thousand rupees per month यहाँ पे दिए जाएंगे। और अगर प्रोजेक्ट सुपरवाइज़र की पोस्ट के लिए यहाँ पे आप सेलेक्ट होते हैं तो यहाँ पे तैंतालीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये यहाँ पे आपको पर मंथ यानी आ, हर महीने यहाँ पे इतनी आपको यहाँ पे सैलरी मिलती है। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो हमारे पास अपॉइंटमेंट है ये प्योरली यहाँ पे फिक्स्ड टेन्योर के रह टेन्योर के लिए रहने वाली हैं, ये परमानेंट वैकेंसीज नहीं हैं। यहाँ पे अब पूरी तरह से इन्होंने लिखा है कि ये यहाँ पे टेम्परेरी वैकेंसीज हैं, यानी कि परमानेंट वैकेंसीज ये नहीं हैं। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इन पोस्टों के लिए आपकी जो फीस रखी गई है वो यहाँ पे दो सौ रुपये रखी गई है जनरल, ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए। और अगर आप एससी एसटी कैटेगरी में आते हैं तो आपके लिए यहाँ पे आ, कोई भी फीस नहीं रखी गई है, यानी कि ज़ीरो फीस यहाँ पे रखी गई है। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं। स्क्रॉल होने के बाद कुछ और इम्पोर्टेंट हम देख लेते हैं।
देखिए इन्होंने क्या लिखा है कि किसी भी क्वेरी के लिए रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग में यहाँ पे किसी भी क्वेरी के लिए आप यहाँ पर इस मेल आईडी पे इनको ईमेल, ये जो इन्होंने ईमेल आईडी दी है इस पर आप इनको ईमेल कर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पोस्टों के लिए किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ पे इन्होंने ये साइट दी है careers dot B H E L dot in, मतलब इस पर आपको जाना है और इस पर जाने के बाद यहाँ पे आपको फॉर्म को सबमिट करना है। और जो फीस इन्होंने यहाँ पे लिखी है दो सौ रुपये, वो भी यहाँ पे आप दो सौ रुपये पे करके यहाँ पर फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। थोड़ा सा अगर हम और नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट जो हैं वो आपको इंटरव्यू के टाइम पर यहाँ पे अपने साथ लाने हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं necessary document as listed below, ये जो नीचे दिए गए डॉक्यूमेंट हैं इनकी self attested copy as well as original लानी है आपको अपने साथ, ठीक है। Required only at the time of interview, अगर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है तो आपको सेल्फ अटेस्ट फोटो कॉपी भी लगानी है, यानी कि सेल्फ अटेस्ट करना है। अपने जो डॉक्यूमेंट आपके हैं उनकी फ़ोटो कॉपी को आपने सेल्फ अटेस्ट करना है और ओरिजिनल भी आपको अपने साथ में रखने हैं जब आपको बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इन डॉक्यूमेंट को क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपसे मांगे गए हैं, इनकी यहाँ पे पूरी लिस्ट दी गई है दोस्तों। थोड़ा सा नीचे हम स्क्रॉल करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन पोस्टों के लिए यहाँ पे जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो यहाँ पे 25 तारीख से स्टार्ट हो जाएंगे लगना और यहाँ पे 15/11/2000 इन फॉर्म्स के लिए लास्ट डेट रहने वाली हैं, ठीक है दोस्तों। और last date of receipt of hard copy of online submission, यानी कि जो हार्ड कॉपी आपको सबमिट करनी है इसके लिए जो डेट रहेगी, लास्ट डेट रहेगी 18/11/2022। और last date of receipt of hard copy of online submission application far flung area से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपकी जो लास्ट डेट यहाँ पे हार्ड कॉपी सबमिट करने की है वो 21/11/2022 तक आप यहाँ पे हार्ड कॉपी को सबमिट कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने लिखा है far for far flung area, यानी कि फार फ्लंग एरिया का क्या मतलब है, जैसे कि कैंडिडेट अगर आसाम का रहने वाला है, मेघालय का रहने वाला है, अरुणाचल प्रदेश का रहने वाला है, मिजोरम का रहने वाला है, मणिपुर का रहने वाला है, नागालैंड, त्रिपुरा, सिक्किम, जम्मू and Kashmir, Lahaul and Spiti, Pangi sub division of Chamba district of Himachal Pradesh, Andaman and Nicobar island और लक्षद्वीप आर अब्रोड, इसमें अगर आप आते हैं तो इनके लिए इन्होंने लास्ट डेट रखी है हार्ड कॉपी सबमिट करने की 21/11/2022 तक, ठीक है दोस्तों। तो मैं होप करता हूं दोस्तों कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। So thank you very much.